हाय गाइस, मैं हूं अमिता और स्वागत है आप सभी का मेरे channel fit life by Amita पे। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पूरी वीडियो एंड तक देखना। आजकल बहुत सारे लोग India में डोंकी के बारे में सुना होगा। तो India में Donkey process उसे कहा जाता है जो लोग बॉर्डर क्रॉस कर करके दूसरी कंट्री में जाते हैं इलीगल प्रोसेस के द्वारा। उनके पास वीजा नहीं होता किसी दूसरी कंट्री में जाने का, पर वो बॉर्डर क्रॉस कर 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 के एक कंट्री से दूसरी, तीसरी, चौथी कंट्री में पहुंचते हैं। इस पूरे प्रोसेस को Donkey process कहा जाता है। और जनरली जो भी India में एजेंट्स हैं जो आप लोगों को बताते हैं कि हम आपको अमेरिका पहुंचा देंगे, वो लोग इस वर्ड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और वो कहते हैं हम आपको अमेरिका Donkey process के द्वारा पहुंचा देंगे। तो आज हम जानेंगे Donkey process के बारे में। Donkey process में ज्यादातर लोग India, पाकिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश से आते हैं, जो कि डेटा कहता है, मैं नहीं कह रही हूँ। जो भी मैं इस वीडियो में बता रही हूँ वो मैंने रिसर्च किया है पे बता रही हूँ। सबसे पहले कहानी की शुरुआत होती है, आप देखते हैं कहीं किसी मार्केट में जाते हो, आप बोर्ड देखते हो कि सिर्फ और सिर्फ पच्चीस हजार रुपए में मैं आप लोगों को पहुंचा दूंगा अमेरिका के अंदर। आप जाते हो उस एजेंट के पास, क्योंकि ये बहुत ही अट्रैक्टिव चीज लगती है आपको, पच्चीस हजार रुपए में आप अमेरिका पहुंच जाओगे, वाह है ना, ये बहुत ही अट्रैक्टिव चीज। कोई भी एक बार कोशिश करेगा, जाके देखेगा होता क्या है। तो आप जाते हो ऑफिस में, एजेंट कहता है हाँ हाँ पच्चीस हजार बस मुझे दो, मैं आपको अमेरिका आसानी से पहुंचा दूंगा। आप सोचते हो वाओ, एजेंट का दुकान है, एजेंट वहीं बैठा है, पच्चीस हजार मेरे लेके कहीं भागेगा तो नहीं, दे देते हैं पच्चीस हजार। पच्चीस हजार में अमेरिका जाके लाखों कमाने का मुझे मौका मिलेगा, तो क्यों ना पच्चीस हजार दें। तो आपने एजेंट को पच्चीस हजार रुपए दे दिए। कल होके आप जाते हो एजेंट के पास, पूछते हो भाई मेरे अमेरिका जाने का क्या हुआ? वो कहता है ये पच्चीस हजार तो मेरा अभी तक का फी था, ऑफिस में आपने मुझसे बात की, डिटेल्स लिया, कैसे जाओगे, क्या प्रोसेस है इसके बारे में, अब वहां जाके काम कैसे करोगे, तो उसके लिए आपका वर्क वीजा लगाना पड़ेगा, तो इसीलिए आप मुझे चालीस हजार रुपए और दो ताकि आपका वर्क वीजा लग जाए, फिर आप जाके अमेरिका में आराम से जॉब करना। चालीस हजार रुपए हम और दे देते हैं। मोटा मोटी आपने उसे सत्तर अस्सी हजार रुपए अभी तक दे दिया। फिर आप कहते हो अब मेरा प्रोसेस शुरू कराओ भाई। एजेंट आपको कहता है कि भाई डायरेक्ट वहां आप नहीं जा सकते हो, आपको वाया वाया इस कंट्री के थ्रू होके अमेरिका जाना है और मेरे जो बंदे हैं वो आपको अमेरिका पहुंचा देंगे इस वे के थ्रू। फिर आप सोचते हो सत्तर अस्सी हजार तो मैंने ऑलरेडी डुबा दिए हैं, तो आप कहते हो ठीक है भाई, जैसे भी जिस भी कंट्री के थ्रू मुझे लेके जाना चाहते हो लेके जाओ। इतना मुझे पता चला है गाइस, आज की डेट में जो रेट चल रहा है ये Donkey पूरे प्रोसेस का अमेरिका के अंदर एंटर कराने का, ये पच्चीस से तीस लाख रुपए का रेट है। और पूरे पैसे वो एक बार में नहीं लेते, वो आपके घर वालों से कांटेक्ट में रहते हैं और कहते हैं कि जैसे जैसे मैं धीरे से पहुंचाऊंगा आपको पैसे मुझे धीरे धीरे देते रहना है, क्योंकि सच्चाई आपको आगे पता चलेगी। क्योंकि एक बार बीच में आप रास्ते में फंस गए तो आपके घर वाले फिर भी पैसे तो देंगे कि हाँ मेरे बच्चे को पहुंचा दो आगे, ऐसा तो नहीं कि वो बीच में पैसे देना बंद कर देंगे। कहानी की एक्चुअल शुरुआत होती है लैटिन अमेरिका के कंट्रीज से। क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ? क्योंकि अमेरिका का डायरेक्ट वीजा आसानी से नहीं मिलता है कई सारे लोगों को, तो डायरेक्ट वीजा ना लेकर के वो लोग आपको लैटिन अमेरिका के किसी कंट्री का वीज़ा दिलाते हैं।
क्योंकि लैटिन अमेरिका से 12-14 कंट्रीज़ के बाद मैक्सिको आता है और मैक्सिको के बाद आप अमेरिका में एंटर हो सकते हो। लैटिन अमेरिका के कंट्रीज़ अर्जेंटीना,
ब्राज़ील हो गया, कोलंबिया हो गया, ऐसे सब किसी कंट्री का आपको वीजा दिलाते हैं और उस कंट्री आपको भेज देते हैं। तो आप ब्राजील पहुंच गए। ब्राजील के बाद आपको कई सारी लैटिन अमेरिका उधर की कंट्रीज को क्रॉस कर कर के बॉर्डर आपको अमेरिका पहुंचना है। और एक्चुअल जो स्ट्रगल है गाइस यहाँ से शुरू होता है। मैं जब रिसर्च करी थी मेरे रूह कांप गए थे कि लोग ऐसा क्यों करते हैं और कैसे करते हैं, इतनी हिम्मत कहाँ से जुड़ाते हैं। और अगर वो 25-30 लाख अमेरिका आने के लिए ऐसे सब फ्रॉड एजेंट को दे रहे हैं, स्पेशली तब कि आपकी जान भी जा सकती है इस पूरे प्रोसेस में, आपको मैं बताऊंगी। तो वो क्यों इस तरीके से आ रहे, लीगल तरीके से क्यों नहीं वो अमेरिका के अंदर आ रहे हैं। सो गाइज अगर आप लीगल तरीके से अमेरिका के अंदर आना चाहते हो तो मैंने आप सबके लिए कोर्स लॉन्च किया जिसमें अमेरिका आने के सारे लीगल प्रोसेस को मैंने बताया है, लीगल वीजास को आपको ए से लेके जेड वीजास कवर किए हैं, उसमें किस वीजा पे आप कौन सी जॉब कर सकते हो ये सारा मैंने उस पर बताया है। तो मेरी सजेशन यही है कि आप आओ पर लीगल तरीके से आओ, ये डोंकी प्रोसेस के थ्रू मैं नहीं सजेस्ट करती किसी को भी अमेरिका आने का, मैं बस शेयर कर रही हूँ जो मैंने सुना है, जो मैंने रिसर्च किया है। वापस आते हैं कहानी पे। ये जो डोंकर्स हैं आपको हर एक कंट्री में अलग-अलग लोग मिलेंगे। ये एजेंट्स सारे एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। हर एक बॉर्डर पे आपको अलग-अलग डोंकर्स मिलेंगे, अलग-अलग एजेंट्स मिलेंगे जो कि आपको बॉर्डर्स क्रॉस करवाएंगे। जो लैटिन अमेरिका में आप कैसे क्रॉस करते हो, मान लो ब्राजील आ गए, ब्राजील से आप इक्वाडोर जाओगे, फिर वहां से कोलंबिया आपको पहुंचाया जाता है, कोलंबिया से आप पनामा आते हो।
ऑन एन एवरेज आपको 12 से 14 कंट्रीज का बॉर्डर क्रॉस करना होता है। ब्राजील से आप पेरू जाओगे, पेरू से इक्वाडोर, इक्वाडोर से कोलंबिया, फिर पनामा, उसके बाद आएगा कोस्टारिका, निकारागुआ, नेक्स्ट होता है होंडुरास। वहाँ पे कई सारी कंट्रीज हैं, ग्वाटेमाला, एंड then आप मेक्सिको पहुँचते हो।
ऐसा नहीं कि आप बॉर्डर पे पहुंचे तुरंत आपको एजेंट मिल गया, कई बार आपको 7-8 दिन, 4-5 दिन वेट करना पड़ता है बॉर्डर्स। कई बार आपको जंगलों में चलना पड़ता है, भूखे प्यासे, आपको खाने का भी कोई पूछेगा नहीं। वैसे वो जंगल 7-8 दिनों में आपको क्रॉस करना पड़ता है पैदल चल के, भूखे प्यासे रहना पड़ता है, जंगलों में सोना पड़ता है, सड़कों पे सोना पड़ता है और वेट करना पड़ता है कि अगला एजेंट आएगा वो आपको बॉर्डर क्रॉस करवाएगा।
पनामा के जंगलों में एक जगह पड़ती है डेरियन गैप करके, इसे वॉयलेंस, एक्सटॉर्शन, रेप की जगह भी कहते हैं। यहाँ कई सारी चीज़ें होती हैं और आपको इस जगह को पार करने में बहुत सारे डेड बॉडीज दिखेंगे। कई लोग मारे जाते हैं स्नेक बाइट्स की वजह से, सांप आपको काट लेते हैं। ये बहुत घने जंगल है, यहाँ पे बहुत ही खतरनाक रास्ता है गाइज ये।
कई सारे लैटिन अमेरिका के कंट्रीज में माफिया भी रहते हैं बॉर्डर पे, लिटरली वो ए के फोर्टी सेवन लेके रहते हैं। वो चाहे तो किसी को आसानी से मार सकते हैं, लूटपाट होती है, पैसे भी आपके पास नहीं है, फ़ोन वगैरह भी छीन लिया जा सकता है, कुछ भी हो सकता है आपके साथ, आपको मार दिया जा सकता है क्योंकि आप एनीवेज इलीगल तरीके से क्रॉस कर रहे हो। आप अगर आप मर भी जाते हो वहां पे तो आपके बारे में किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा, कोई केस कर ही नहीं सकता है कि हाँ भाई ये बंदा मर गया, क्योंकि आप एनीवेज इलीगल हो वहां पे, राइट। तो कुछ भी हो सकता है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग होता है जिसमें आपके किडनी लिवर निकाल के बेच दिए जाते हैं, यहाँ चार पांच लाख डॉलर्स में अमेरिका के अंदर ये सब बिकता है। तो गाइज इसीलिए बहुत ही खतरनाक है ये। फिर अगर आप पनामा तक पहुंच गए, पनामा से
काफ़ी लंबा पानी का रास्ता भी आपको मिलता है, जिसके बारे में भी काफ़ी सुना है मैंने।
जिसमें बहुत बड़ी बड़ी वेव्स आती हैं, जितना मैंने देखा रिसर्च किया, उसमें आपको छोटे से बोट से भेजते हैं वो लोग, लाइफ जैकेट कहते हैं पहन लो। छोटा सा जो बोट होता है कई बार लहरों से टूट जाता है। उस समुंदर में कितने लोग मारे जा चुके रहते हैं, कितने लोग मर जाते हैं उस समुंदर में। आपकी किस्मत अगर बहुत अच्छी है तो आप
पानी वाला लंबा रास्ता।
क्रॉस कर पाते हो। लिटरली आप मौत को बहुत करीब से देखोगे उस समुद्र को क्रॉस करने के लिए, तो ये तो आपको डेफिनेटली क्रॉस करना ही पड़ेगा। फिर आप जैसे तैसे मेक्सिको में एंटर, मेक्सिको में जैसे ही आप एंटर होते हो, यहाँ पे क्राइम रेट गाइज इतना ज्यादा हाई है कि आपके साथ कुछ भी कहीं भी हो सकता है और कोई आपका केस भी नहीं बनेगा, क्योंकि आप इलीगल तरीके से मेक्सिको के अंदर आए हो। कई बार तो मेक्सिको से भी लोगों को डिपोर्ट कर दिया जाता है, बट आपकी किस्मत अच्छी है, आप पता नहीं किसी सॉलिड एजेंट ग्रुप के साथ आए हो तो शायद जैसे तैसे मेक्सिको में वो आप रह के कुछ दिन वो कई सारे लोगों को इकट्ठा करके फिर वो अमेरिका का बॉर्डर क्रॉस करवाना चाहता है। अमेरिका का बॉर्डर में ग्रिल्स कहीं कहीं लगे, कई बार कई जगह तो नॉर्मल बॉर्डर है, कई जगह एक बहुत बड़ी रिवर है, रियो ग्रैंडे रिवर है जो कि मेक्सिको और टेक्सास के बीच में है। तो रियो ग्रैंडे रिवर इतना बड़ा रिवर है, वहां से लोग कई बार तैर के आते हैं और उसमें भी कई सारे लोग मर जाते हैं। और कई बार तो भूखमरी से लोग चलते चलते इतना चलना पड़ता है कि भूखे प्यासे आप चल रहे हो, पैसे नहीं है आपके पास, कुछ भी नहीं है, चलते चलते ही मर जाते हैं वहां पे। और ये पूरा प्रोसेस गाइस चार पांच महीने का है। ऐसा नहीं कि कल आप इंडिया से बैठे और तुरंत अमेरिका के अंदर नेक्स्ट डे पहुंच गए, नहीं, इतनी कंट्रीज को आपको क्रॉस करने में चार पांच महीने लग जाते हैं। जो ये एजेंट्स हैं इनका काम बस है कि अमेरिका के बॉर्डर को क्रॉस करवाना, उसके बाद आप पूरा प्रोसेस आप देखते हो। तो इसके लिए मैंने अलग सी वीडियो बनाई हुई है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी कि उसके बाद अगर आप अमेरिका के अंदर घुस जाते हो तो आप असाइलम के लिए कैसे फाइल कर सकते हो, लीगली अमेरिका के अंदर कैसे काम कर सकते हो, तो उस, वो वीडियो आप देखना, उसमें पूरा असाइलम का मैंने प्रोसेस समझाया है। पर गाइस तीस पैंतीस लाख खर्च करके एजेंट के थ्रू क्यों आना, क्यों नहीं आप लीगल तरीके से आओ और अमेरिका के अंदर लीगली एजुकेशन पे खर्च करके आओ, या फिर और जो तरीके हैं उसके थ्रू आओ, रैदर देन एजेंट के थ्रू अपना जान जोखिम में डाल के। कई सारे रेप्स होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं गाइज। मेरा दिल पूरा दहल गया ये जब मैंने पूरा रिसर्च किया इसके बारे में। तो, तो मैं ये सजेस्ट नहीं करती हूँ। तभी मैं कोर्स लेके आई हूँ जिसमें सिर्फ और सिर्फ लीगल तरीके की चीजें आप लोगों को बताई गई है।
और वो अगर आप कोर्स ले लोगे तो आपको ऐसे किसी एजेंट के पास गाइस जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कोर्स में सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट दे रही हूं मैं, जाके कोर्स ले ले। तो गाइस मेरी यही कोशिश रहती कि मैं आप सबके साथ सच्ची और सही इन्फॉर्मेशन शेयर करूं और आप किसी एजेंट के झांसे में गलत रास्ते पे ना जाऊं। आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला गाइस। मिलती हूं आप सबको अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay fit, bye bye.